तो दोस्तों एक नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपके Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max device के लिए इंडिया में MIUI 13 और Android 12 update आने के बाद में कौन कौन से बग्स एंड प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं। पूरे बग्स एंड प्रॉब्लम इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो अगर आप लोग Redmi Note 10 Pro Pro Max device को यूज करते हैं और अपने डिवाइस में MIUI 13 update को करना चाहते हैं या फिर अपडेट को कर चुके हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि आपके डिवाइस में कौन कौन से बग्स देखने को मिलते हैं। तो पूरा वीडियो को एंड तक देखते रहना। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों आपके डिवाइस में जो पहला बग देखने को मिल जाता है आप लोगों को कैमरा में देखने को मिलता है। कैमरे में आप लोगों को पहले भी डेड इशू देखने को मिल जाते हैं, उसके बाद भी आप लोगों को नए इशू देखने को मिलते हैं। जैसे कि आप लोगों को यहाँ पर लैग देखने को मिलता है, हैंग देखने को मिलता है कैमरा ऐप में। जब भी आप लोग यहाँ पर जो है सिक्सटी फोर एम पी या फिर one zero eight M P पर फोटो को क्लिक करते हैं तो वहाँ पर लैग करता है आपका जो डिवाइस और यहाँ पर जो सेविंग में काफ़ी टाइम लग जाता है। अगले प्रॉब्लम की बात करें सो गाइस आप लोगों की जो चार्जिंग टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा कर दी गई इस अपडेट के बाद में। पहले आप लोगों को अपने डिवाइस को चार्ज करने के लिए एक घंटा सत्ताईस मिनट लगता था, लेकिन अब यहाँ पर फुल चार्ज करने के लिए आप लोगों को आपकी डिवाइस में यहाँ पर एक घंटा इकतीस मिनट या फिर बत्तीस मिनट लगेगा, जो कि काफ़ी बुरी बात देखने को मिल जाती है आपके Redmi Note 10 Pro और Pro Max device में। साथ ही साथ अगले प्रॉब्लम की बात करें तो आपके डिवाइस में जो बैटरी बैकअप इशू है वो भी देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है आपके Redmi Note 10 Pro और Redmi Note 10 Pro Max device के लिए MIUI 13 और Android 12 update India में आने के बाद में। सो गाइस यही कुछ प्रॉब्लम थी आपके Redmi Note 10 Pro और Pro Max device में। अगर आप लोग Redmi Note 10 Pro Pro Max device को यूज करते हैं तो हमें कमेंट करके बताइए कि आपके डिवाइस में कौन कौन से बग्स एंड प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं इस अपडेट के बाद में। अगर आप लोग Redmi Note 10 Pro Pro Max device को यूज करते हैं MIUI 13 update का OTA link पाने के लिए हमारे Telegram channel Technical Shivam Ji को ज्वाइन करना मत भूलिए। उसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, अगर वह लिंक ओपन नहीं हो रहा तो आप लोगों को सिंपली टेलीग्राम पर Technical Shivam Ji सर्च करके ज्वाइन कर लेना है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस करना मत भूलिए।